Hello everyone, myself Anish Vadhel और आज का हमारा टॉपिक है thrombocytopenia. देखो thrombocytopenia वैसे तो hemodynamics का पार्ट नहीं है, ये हम हिमेट आरबीसी में पढ़ते हैं, पर लास्ट लेक्चर में जब हमने प्राइमरी हीमोस्टेटिक प्लग पढ़ा तब उसमें thrombocytopenia वर्ड आया था, तो इसमें मैंने सोचा कि thrombocytopenia को यहीं पर कंप्लीट कर देता हूँ। देखो अगर आपको रॉबिन से पढ़ना हो ना तो इसको हिमेट आरबीसी में से पढ़ लेना, पर वैसे कुछ ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अगर आप मुझसे पढ़ रहे हो तो आप रॉबिन से भी एक कदम आगे चल रहे हो, ठीक है, ये समझ लो। देखो thrombocytopenia में क्या होता है, प्लेटलेट काउंट है वो डिक्रीज हो जाता है। कितना डिक्रीज हो जाता है? लेस देन 1.5 लैक्स पर माइक्रोलीटर हो जाता है। अब इसके कारण क्या क्या है? देखो एक तो प्लेटलेट का प्रोडक्शन कम हो जाएगा, तब प्लेटलेट का काउंट डिक्रीज हो जाएगा, या फिर प्लेटलेट का डिस्ट्रक्शन इंक्रीज हो जाएगा। तो देखो सबसे पहले प्लेटलेट का प्रोडक्शन कौन कौन सी केसेस में डिक्रीज होगा, एक है एल्यूकेमिक ल्यूकेमिया, फिर माइलोफाइब्रोसिस और माइलोडिस्प्लेसिया, इसमें भी प्लेटलेट का प्रोडक्शन कम देखने को मिलेगा, और एप्लास्टिक एनीमिया और मेगालोब्लास्टिक एनीमिया में भी प्लेटलेट का प्रोडक्शन कम देखने को मिलेगा। देखो इसको याद कैसे रखोगे, उसको one plus two plus two करके याद रखो। देखो सबसे पहले ऐसे याद रखो, एल्यूकेमिक ल्यूकेमिया में प्लेटलेट का प्रोडक्शन कम होगा, ठीक है। फिर देखो दो कंडीशन ऐसी है जिसमें स्टार्टिंग में माइलो आ रहा है, एक है माइलोफिब्रोसिस और एक है माइलोडिस्प्लेसिया, तो इसमें भी प्लेटलेट का प्रोडक्शन कम देखने को मिलेगा। और फिर दो टाइप के अनीमिया है, एक है एप्लास्टिक एनीमिया और एक है मेगालोब्लास्टिक एनीमिया, ठीक है। ऐसे करके याद रख लो, इन कंडीशंस में भी प्लेटलेट का प्रोडक्शन कम देखने को मिलेगा। फिर प्लेटलेट का डिस्ट्रक्शन कब इंक्रीज होगा, एक तो इम्यून कॉज की वजह से हो सकता है और एक नॉन इम्यून कॉज की तरफ की वजह से हो सकता है। तो इम्यून कॉजेज में देखो सबसे पहले है immune thrombocytopenic purpura, ये अभी इसके इटियोलॉजीज के बाद नेक्स्ट हम यही डिस्कस करेंगे, तब इसको पूरा डिटेल में पढ़ लेंगे। फिर देखो कोई भी ऑटो इम्यून डिजीजेज हो गई तो मतलब ऑटो इम्यून डिजीज होगी तो उसमें एंटीबॉडीज फॉर्म होगी अपनी बॉडी के सेल्फ एंटीजेंस के अगेंस्ट, जैसे कि एस एल ई में एंटीबॉडीज बनती है, वो प्लेटलेट को डिस्ट्रक्शन इंक्रीज कराएगी। और कुछ इन्फेक्शंस भी हो, जैसे कि मेनली वायरल इन्फेक्शंस जिनमें प्लेटलेट का डिस्ट्रक्शन बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज देखने को मिलता है। ऐसे लिए ये हम इम्यूनिटी वाले चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है, और ये अभी हम इसके नेक्स्ट जस्ट नेक्स्ट पढ़ेंगे। फिर देखो नॉन इम्यून कॉजेज में TTP है, thrombotic thrombocytopenic purpura, फिर hemolytic uremic syndrome, इनमें भी हमें प्लेटलेट का डिस्ट्रक्शन देखने को मिलता है, ये दोनों भी हम आज ही पढ़ेंगे। फिर है डीआईसी। डीआईसी देखो hemodynamics का ही पार्ट है, पर इसको हम आज नहीं कवर करेंगे, इसको हम दो तीन लेक्चर के बाद कवर करेंगे, जब सारी चीज़ें कवर हो जाएगी ना उसके बाद कवर करेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। फिर हाइपरस्प्लीनिज्म में भी प्लेटलेट का डिस्ट्रक्शन इंक्रीज हो सकता है, क्योंकि देखो स्प्लीन का साइज इंक्रीज हो जाएगा तो उसमें स्प्लीन की एक्टिविटी इंक्रीज हो जाएगी, जिसके कारण फैगोसाइट की भी एक्टिविटी इंक्रीज हो जाएगी और वो प्लेटलेट्स को ज़्यादा डिस्ट्रॉय कर देंगे। और मैसिव ब्लड ट्रांसफ्यूजन की भी एक इटियोलॉजी है जिसके कारण हमें प्लेटलेट का डिस्ट्रक्शन देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो ये इटियोलॉजीज आप याद कर लेना। देखो मैंने जैसे one plus two plus two का लॉजिक लगाया, वैसे आप अपने हिसाब से याद कर लेना। वैसे ऐसे याद करोगे तो भी हो जाएगा, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। फिर देखो बाकी के कॉजेस, अब देखो सबसे पहले इम्यून थ्रोम्बोसाइटोपेनिक परप्यूरा पढ़ते हैं। देखो उसकी इटियोलॉजीज देखेंगे ना तो दो है, एक प्राइमरी कॉज और एक सेकेंडरी कॉज। प्राइमरी कॉज है वो इम्यून कॉज है, इसीलिए इसको हम इडियोपैथिक भी बोलते हैं, मतलब ITP है वो इडियोपैथिक इन नेचर। फिर सेकेंडरी कॉज है जैसे कि ये ऑटो इम्यून डिजीज में भी हो सकता है या फिर पोस्ट वायरल इलनेस में भी देखने को मिल सकता है। देखो जितने भी platelet destruction के लिए इम्यून कॉज थे वो तो यहीं पर आपके रिवाइज हो गए, एक तो ITP की वजह से, फिर ऑटो इम्यून डिजीजेस जैसे कि एसएलई में, और एक तो पोस्ट वायरल इलनेस मतलब वायरस के थ्रू इन्फेक्शन के बाद हमें ये देखने को मिलेगा। अब देखो ये प्लेटलेट है, इसका मैकेनिज्म देख लेते हैं। ITP का मैकेनिज्म क्या है। प्लेटलेट है, इसके सरफेस पे दो एंटीजन है, एक है ग्लाइकोप्रोटीन वन बी नाइन और दूसरा है ग्लाइकोप्रोटीन टू बी थ्री ए। ये है ग्लाइकोप्रोटीन वन बी नाइन, वो एडेशन के लिए मेनली रिस्पॉन्सिबल है और ये एग्रीगेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल। अब क्या होगा, देखो स्प्लीन में फेगोसाइट प्रेजेंट है, फेगोसाइट के सरफेस पे F C receptor of IgG present. अगर ये इसके अगेंस्ट एंटीबॉडी का फॉर्मेशन कर देगा, ठीक है, इन दोनों के अगेंस्ट एंटीबॉडी का फॉर्मेशन कर देगा, तो ये एंटीबॉडी जाके F C receptor of IgG के साथ ज्वाइन हो जाएगी, क्योंकि ये इसका रिसेप्टर है, ये आईजीजी है। तो अब क्या करेगा, ये फेगोसाइट है वो प्लेटलेट को डिस्ट्रॉय कर देगा। ये है main mechanism immune thrombocytopenic purpura का, कि एंटीबॉडीज प्रोड्यूस होगी प्लेटलेट के एंटीजेंस के अगेंस्ट, और वो भी मेनली ग्लाइकोप्रोटीन वन बी नाइन और ग्लाइकोप्रोटीन टू बी थ्री ए के अगेंस्ट, जिसके कारण हमें इसका डिस्ट्रक्शन देखने मिलेगा फेगोसाइट के थ्रू। और ये माइल्ड डिस्ट्रक्शन होता है, इसमें बहुत ही ज़्यादा स्प्लीनोमेगाली देखने को नहीं मिलती है, वरना देखो अगर बहुत ही ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हो ना, सॉरी डिस्ट्रक्शन क्या है, ज़िंदगी में बहुत डिस्ट्रक्शन है यार, क्या बताओ आपको, माइल्ड डिस्ट्रक्शन होगा ना तो उसमें स्प्लीनोमेगाली एज सच देखने को नहीं मिलेगी। तो देखो अभी ये तो इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन हो गया, पर हम नहीं चाहते कि हमारे बॉडी में से प्लेटलेट्स का इतना ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हो, तो हमें इसकी ट्रीटमेंट भी करनी पड़ेगी। तो ट्रीटमेंट में सबसे पहले तो प्लाज्मा फेसिस कर सकते हैं, जैसे कि रिमूव एंटीबॉडी फ्रॉम प्लाज्मा, इसमें एंटीबॉडी को हम प्लाज्मा में से रिमूव कर देते हैं, पर ये हर जगह पर अवेलेबल हो इसके सारे इक्विपमेंट्स ऐसा ज़रूरी नहीं है, तो हम इंट्रावीनस इम्यूनोग्लोबिन भी देते हैं। देखो ये इसको आईजीजी के साथ कंफ्यूज मत करना, ये इंट्रावीनस इम्यूनोग्लोबिन जैसे आपने दिया ना तो ये इसके साथ बाइंड कर जाएंगे और सॉरी देखो ये आई वी आई जी है, इंट्रावीनस इम्यूनोग्लोबिन है, वो एग्जिस्टिंग एंटीबॉडी के साथ बाइंड कर जाएंगे और फिर ये इसका डिस्ट्रक्शन नहीं कर पाएगा। या फिर इसको ऐसे भी समझो कि जैसे ही हम आई वी आई जी देंगे तो इम्यूनोग्लोबिन का लेवल बॉडी में बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज कर जाएगा, जो लिम्फ नोड को नेगेटिव फीडबैक देगा और इम्यूनोग्लोबिन का प्रोडक्शन डिक्रीज हो जाएगा। या फिर हम स्टीरॉइड्स भी दे सकते हैं, जैसे कि मोस्ट कॉमनली दिया जाने वाला स्टीरॉइड्स है ओरल प्रेडनिसोलोन। या फिर देखो अगर ITP के बहुत ही ज़्यादा क्रोनिक और रिकरेंट केस हो ना तो एक लास्ट ऑप्शन बचता है कि स्प्लीनेक्टोमी ही करनी पड़ेगी, स्प्लीन को ही रिमूव करना पड़ेगा और कोई कुछ नहीं कर सकता। ठीक है, तो ITP का मैकेनिज्म था, इसका इटियोलॉजी, मैकेनिज्म और ट्रीटमेंट आपके लेवल पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको ठीक से पढ़ लेना। अब देखो इसके बाद हम HUS और TTP की तरफ चलते हैं। देखो सबसे पहले TTP पढ़ते हैं। देखो TTP की इटियोलॉजी है कि यहाँ पर देखो ये मल्टीमर VWF है और VWF है वो प्लेटलेट एडेशन और एग्रीगेशन के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है। अगर ये एक एंजाइम है एडम पी एस थर्टी जो मल्टीमर VWF को स्मॉलर फ्रेगमेंट फ्रेगमेंट्स में कन्वर्ट करेगी। अगर ये एंजाइम की डेफिशिएंसी हो, डेफिशिएंसी का कारण कोई भी हो सकता है, या तो इनहेरिटेड हो या एक्वायर्ड हो, तो फिर मल्टीमर VWF है वो स्मॉलर फ्रेगमेंट्स में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा, ये कन्वर्ट नहीं हो पाएगा तो मल्टीमर VWF का लेवल इंक्रीज होगा। तो फिर क्या होगा, मल्टीमर का जैसे ही लेवल इंक्रीज होगा प्लेटलेट एग्रीगेशन और एडेशन दोनों बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज हो गए, जिसकी वजह से हमें प्राइमरी प्लग फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। ठीक है, तो देखो अभी फाइनल कहाँ पर पहुँचे हम, प्राइमरी प्लग का फॉर्मेशन हो गया। ये इसकी बेसिक इटियोलॉजी और मैकेनिज्म था। अब देखो हीमोलाइटिक यूरेमिक सिंड्रोम की तरफ आते हैं। देखो हीमोलाइटिक यूरेमिक सिंड्रोम में क्या होता है, रीनल फेलियर होता है, जिसकी वजह से बॉडी में टॉक्सिन्स इंक्रीज हो जाते हैं और ये टॉक्सिन्स एंडोथेलियल इंजरी करेंगे और वो भी प्राइमरी प्लग फॉर्मेशन को इंक्रीज करेंगे। ये दो टाइप का होता है, HUS typical और एटिपिकल। टिपिकल में डायरिया प्रेजेंट होता है और डायरिया अपने माइक्रो में भी पढ़ा होगा, दो ऑर्गेनिजम्स है वो मेनली डायरिया कॉज करते हैं, एक है शिगेला और एंटेरो हेमोरेजिक ई कोलाई और दूसरा है एटिपिकल। एटिपिकल डायरिया, एटिपिकल में डायरिया एब्सेंट होता है, जिसको हम डी नेगेटिव भी बोलते हैं। डायरिया प्रेजेंट है मतलब डी पॉजिटिव, डायरिया एब्सेंट है मतलब डी नेगेटिव। ये एटिपिकल HUS होता है वो deficiency of alternate pathway regulators की वजह से होता है और वो उसमें भी खास डेफिशिएंसी ऑफ फैक्टर आई और फैक्टर एच। देखो ऑल्टरनेट पाथवे है ना कॉम्प्लीमेंट का, ये फैक्टर आई और फैक्टर एच प्रोटीन्स है जो उसको स्टिमुलेट करते हैं।
ठीक है, देखो अभी हम कहाँ पर पहुंचे, HUS और TTP में फाइनली प्राइमरी प्लग का फॉर्मेशन हो गया। अब इसके आगे क्या होगा वो देखते हैं। अब इसके आगे जो भी होगा वो दोनों में कॉमन ही होगा, दोनों में कॉमनली प्राइमरी प्लग का तो फॉर्मेशन हो गया। देखो प्राइमरी प्लग का फॉर्मेशन हो गया वेसल में। अब देखो जैसे ही प्राइमरी प्लग का फॉर्मेशन होगा वो सारे के सारे प्लेटलेट्स को कंज्यूम करके ही बना होगा प्राइमरी प्लग, तो इस कंडीशन को हम thrombocytopenia बोलेंगे, ये तो हम जानते हैं। अब वेसल में से आरबीसी को पास करना है, पर प्राइमरी प्लग है वो उसको रेजिस्टेंस कॉज करेगा, उसको यहाँ से पास नहीं करने देगा, पर आरबीसी को तो पास करना है, वो भी जिद्दी है। तो देखो क्या करेंगे, जैसे ही इसको हिंड्रेंस मिलेगा ना प्राइमरी प्लग से, तो आरबीसी का शेप चेंज होता जाएगा, मोल्ड हो के शेप चेंज हो जाएगा, और फाइनली आरबीसी है वो हेलमेट की तरह दिखने लगेगा, जिसको हम helmet cells भी बोलते हैं या फिर शिस्टोसाइट भी बोलते हैं। शिस्टोसाइट ये बेसिकली आरबीसी है जिनका शेप प्राइमरी प्लग की वजह से चेंज हो गया है और हेलमेट की तरह दिखने लगा है। तो इसको आपके जो मर्जी हो बोलो, शिस्टोसाइट्स बोलो या फिर helmet cells. और इस जहाँ पर ये helmet cells देखने को मिले ना, उस कंडीशन में हम बोलेंगे micro angiopathic hemolytic anaemia, short में महा। ठीक है, तो ये दो चीज़ें कॉमन है HUS में और TTP में, एक है thrombocytopenia और एक महा। ठीक है, तो देखो अभी कंसेप्ट इतना ही था दोनों में कि HUS में और TTP में क्या देखने को मिलेगा। अब देखो क्लिनिकल केस आएगा ना आपको तो कैसे सॉल्व करना है। HUS में और TTP में thrombocytopenia और महा कॉमन है। ठीक है, HUS hemolytic uremic syndrome, जिसमें यूरिया का लेवल इंक्रीज हो रहा होगा, और यूरिया का लेवल कब इंक्रीज होता है, यूजुअली रीनल फेलियर में, और यूरिया के साथ साथ क्रिएटिन का भी लेवल इंक्रीज होगा। तो अब इसकी ट्रीटमेंट क्या हो सकती है, रीनल फेलियर है तो अब ट्रीटमेंट में हीमोडायलिसिस कर सकते हैं, हीमोडायलिसिस कर सकते हैं। ठीक है, इसकी ट्रीटमेंट में। फिर TTP में thrombotic thrombocytopenic purpura में इसकी भी ट्रीटमेंट क्या कर सकते हैं, देखो इसमें मेन एक एंजाइम की डेफिशिएंसी थी एडम टी एस थर्टीन की, तो इसमें हम रिकॉम्बिनेंट एडम टी एस थर्टीन दे सकते हैं। देखो ये TTP में ये thrombocytopenia और महा तो देखने को मिलेगा, उसके साथ साथ में बहुत सारे न्यूरोलॉजिकल डिफेक्ट्स भी देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि सिंकोप हो गया, सीजर्स हो गए, कंफ्यूजन हो गया, ये भी चीज़ें देखने को मिल सकती है। ठीक है, तो क्लिनिकल केस आए ना तो अब इसमें गड़बड़ मत करना, नाम से ही समझ लेना, hemolytic uremic syndrome है मतलब वहाँ पर यूरिया का लेवल इंक्रीज हो रहा है जो कि रीनल फेलियर के साथ एसोसिएटेड होगा। और TTP में न्यूरोलॉजिकल डिफेक्ट्स देखने को मिलेंगे जैसे कि सिंकोप और सीजर, वहाँ पर न्यूरोलॉजिकल डिफेक्ट्स वर्ड यूज नहीं करेंगे, सीजर्स या सिंकोप दिया होगा। ठीक है, तो अब क्लिनिकल केस आप आराम से सॉल्व कर लोगे। ठीक है, तो देखो इतना ही था थ्रोम्बो ये thrombocytopenia का। अब NEXT हम सेकेंडरी प्लग फॉर्मेशन की तरफ चलेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि मैंने आज जो जो भी आपको पढ़ाया वो आपको सब कुछ इजीली समझ में आ गया होगा, और एक बार आप रिवाइज कर लेना। इस टॉपिक कॉन्सेप्चुअली बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इस पर एमसीक्यू भी बहुत ही अच्छे आते हैं। ठीक है, और अगर आपको मेरे लेक्चर से हेल्प हो रही हो तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करो। ठीक है।